Welcome back. अब हमारे साथ केडियानॉमिक्स के फाउंडर sushil kedia जुड़ गए हैं, उनसे बात करते हैं और जानते हैं किन Stocks पर इस समय दाम लगा रहे हैं और इंडेक्स पर क्या व्यू है। सुशील जी गुड मॉर्निंग। शुरुआत हर बार की तरह आपकी कुछ रॉकेट कॉल्स के साथ, बताइए।
जब तक मिलेंगे रॉकेट्स हम चलाते रहेंगे, पर ऐसा भी दौर आएगा जब ये रॉकेट्स पलट सकते हैं। तो देखिए, चेन्नई पेट्रो में हमारा वापस एक रॉकेट कॉल है, 510-20 की चाल है इसमें, एक बार एक बार चार पांच दिन में बढ़ गया, थोड़ा पुल बैक में इसे लिया जाए। इंडिया बुल्स रियल एस्टेट में मुझे बिल्कुल इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस जैसी स्टोरी और चार्ट बनते लग रही है। ये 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 पुल बैक्स के लिए भी वेट करना शायद मुनासिब नहीं होगा इसमें। अगला पड़ाव 120 और वहां थोड़ा सा विश, विराम और विश्राम करने के बाद 180 की चाल लगती है। कोई धैर्यवान हो तो मुझे साल डेढ़ साल में 300 भी हो जाएगा तो बड़ी बात नहीं लगती। तो यहाँ फाइव बैगर तक की स्कोप है। आईओएल केमिकल्स, ये एक स्टॉक है जो अब 4-5% की तो जगह रखनी पड़ेगी अगर 200-300% कमाने की से। तो IOL chemicals debt free company 4-5 साल से बढ़िया ग्रोथ दिए जा रही है, बढ़िया मैनेजमेंट है और बिल्कुल टकाटक मजबूत इसका चार्ट है। मुझे जरा भी संशय नहीं है, कोई भी विस्मय नहीं है ये सोचने में और रिकमेंड करने में कि ये तीन सौ नब्बे पंचानवे चार सौ वाला बारह सौ रुपए में आराम से 8-10 महीने में बिक जाएगा। और कोपरान जो कि लास्ट वीक हमने कॉल दिया था तो जो ब्लास्ट आया, पर इस ब्लास्ट में भी नहीं दो दो पांच पांच रुपए की ट्रेडिंग के चक्कर में कोपरान में भी फाइव बैगर की स्टोरी बनेगी साल डेढ़ साल में, और इमीडिएट होराइजन में अगले डेढ़ दो महीने में मुझे ये 320-25 का भाव इसमें लगता है। अब देखिए जो बहुत सारी बातें अब होने लग गई है कि केमिकल Stocks के अंदर में बड़ी तेजी है। तो केमिकल्स का सेक्टर एक ऐसा है कि बड़ा सेक्टर है, बहुत सारे तरह के इसमें Stocks हैं। कुछ Stocks केमिकल में ऑलरेडी टॉप के करीब है, पर अभी भी हमें बहुत सारे Stocks ऐसे दिख रहे हैं जहां डबल ट्रिपल की मूवमेंट आ सकती है। तो आरती ड्रग्स, इसे अगर हम इन्वेस्टमेंट के हिसाब से लेंगे, सट्टा वट्टा करने की चीज नहीं है, तो इसमें भी मुझे 1200-1300 का भाव आने वाले साल भर में नजर आता है। आप स्पार्क को भी एक केमिकल्स की कैटेगरी में ले लीजिए, 225-30 के ऊपर ये चल पड़े तो डबल हो जाए। और फाइन ऑर्गेनिक्स ऑलरेडी इसमें अच्छा ब्रेकआउट आ चुका है, अगला पड़ाव 6000, 6100 और वहां थोड़ा विराम करने के बाद ये 8200 भी लगता है। गुजरात एल्कलीज मुझे डबल के यहाँ से ट्रिपल होता लगता है, सब डिलीवरी के सौदे उठा के बैठने पड़ेंगे, वो ऑप्शन ट्रेडर्स के लिए हम काम नहीं कर पाते हैं। और जितने भी अमाइन के Stocks हैं, धीरज के साथ आप अगर इन्हें उठा के बैठे तो ये सब डबल ट्रिपल हो जाएंगे। केमप्लास्ट सनमार्क, ये भी हमने अपने सब्सक्राइबर्स को लास्ट वीक रिकमेंड किया। चार सौ पिचासी, चार सौ अस्सी तक की पुल बैक कभी भी रूल नहीं की जा सकती है, बट बट पांच सौ तीस बत्तीस के ऊपर चल पड़ने के बाद इसे लिया जाए तो ये भी दो गुना तीन गुना हो सकता है। दीपक फर्टिलाइजर हालांकि केमिकल्स में नहीं है पर हमारी इस रिकमेंडेशन लिस्ट में है, पांच सौ नब्बे के ऊपर चल पड़े तो ग्यारह सौ का मूव आएगा। लक्ष्मी ऑर्गेनिक्स ये डबलर दिखता है मुझे, दो सौ पचहत्तर अस्सी के ऊपर चलते ही छह सौ की चाल। और, और कैमलिन में जैसे अभी बाई आ गया है, आज का जब भी ट्रिगर हो गया, कैमलिन हमारा एक पुराना रिकमेंडेशन है सब्सक्राइबर्स को, और ये अढ़ाई सौ पहला पड़ाव और फिर उसके बाद हम फैसला करेंगे तीन सौ तक। रेडिको खैतान एक आप अल्कोहलिक बेवरेजेस में देख सकते हो, इसमें भी आज एक रिवर्सल और ब्रेकआउट आ गया और बारह सौ के स्टॉप लॉस से कोई इसको डिलीवरी उठाए तो हमें साढ़े सोलह सौ तक की चाल दिखती है।
ओके, तो चेन्नई पेट्रो, ये India Bulls real estate, IOL chemicals, Aarti drug, Spark, fine organic, Gujarat alkalis, Radico, Chemplast, Deepak fertilisers, Laxmi organic और कैमलिन, दस स्टॉक दे दिए सुशील ने आज तो कैश मार्केट से। सुशील जी, कोई एफ एन ओ का स्टॉक नहीं समझ में आ रहा है क्या? ऑप्शंस नहीं, लेकिन एटलीस्ट फ्यूचर्स में हो कोई?
नहीं, एफ एंड ओ में अब दोनों तरफा अपॉर्चुनिटीज हैं अच्छी।
हम्म।
देखिए, पहले जरा सी इंडेक्स को बीच में इसमें ले लेते हैं। मुझे बैंक निफ्टी के अंदर अगले पूरे महीने भर साढ़े पैंतालीस हजार पांच सौ, छह सौ और नीचे तिरालीस हजार पांच सौ, मुझे लगता है ये ट्रेडिंग रेंज में दो बार तीन बार ये ऊपर नीचे के भाव आ सकते हैं। थोड़ा सा हायर हाई बनेगा, गांव दुनिया चढ़ेगी कि लॉन्ग कर ले, पिछला टॉप टूट गया, ये दे मारेंगे नीचे वापस, फिर नया लो बनेगा, वहां लोग शॉर्ट करेंगे। एक्सपेंडिंग कोनिकल फॉर्मेशन है, दोनों साइड सौदे कटेंगे, तो रेंज को ट्रेड करना है। और with in bank Nifty HDFC bank जो बिल्कुल घटता ही चला गया, अब उसमें एक चार पांच परसेंट की उछाल शुरू हो गई है, वही बैंक निफ्टी को ऊपर की ताकत देगी। और सस्टेन्ड ट्रेंड अगर कहीं बन सकता है बैंक्स में तो कोटक महिंद्रा दिखता है। बाकी Axis bank, IndusInd bank, Federal bank, ये, ये सारे के सारे मतलब अब चपेट में लेने के लिए तैयार है। बैंक निफ्टी में मैं या तो बैंक निफ्टी ट्रेड करूंगा या कोटक महिंद्रा में एक सस्टेन्ड अप ट्रेंड को खेलेंगे कि दो हज़ार तीस अगला पड़ा, वो टूट गया तो तेईस सौ। एचडीएफसी बैंक में छोटा सा उछाल है, बाकी सारे बैंक चपेट में लेने को तैयार है बैंक निफ्टी में से। बैंकों के, बैंक निफ्टी के बाहर अगर मैं देखना चाहूं तो करूर वैश्या बैंक में पच्चीस परसेंट की चाल अभी नजर आती है। अब लौटते हैं निफ्टी की तरफ, तो निफ्टी में भी अगर मैं आपको स्क्रीन पे चार्ट दिखाऊं तो शायद ये बात ज्यादा स्पष्ट हो पाएगी। I hope आपके पीसीआर ने चार्ट को जोड़ा हुआ है। पंद्रह मिनट की चार्ट है बैंक निफ्टी फ्यूचर्स की। तो ये जो डाउन ट्रेंड लाइन चली आ रही है करीब करीब उन्नीस हजार पांच सौ चौहत्तर है, समझ लो उन्नीस हजार छह सौ तक, और फिर ये वापस उन्नीस एक सौ तक। तो निफ्टी के अंदर में जगह लिमिटेड है, तो पांच दस स्टॉक जोर से बढ़ जाएंगे, पंद्रह बीस घट जाएंगे। डॉक्टर रेड्डीज हम शॉर्ट करेंगे। कोफोर्ज हमें लगता है यहां से भाव पच्चीस सौ रुपया हो जाएगा, जिसको जिसको लेना था सात हजार करोड़ की बाइंग एग्जॉस्ट हो गई और उसके बावजूद भाव यही है। कल परसों तक अगर कोफोर्ज ने प्लेसमेंट दिन के हाई को क्रॉस नहीं किया तो हम आधी पोजीशन शॉर्ट की लेंगे और उसके बाद 4900 के नीचे चलेगा तो हम चढ़ जाएंगे, इस पर बस बेचते चले जाएंगे। 2500 तक ये रुके नहीं, ऐसी कोफोर्ज की चार्ट लगती है। ये देखिए आपके सामने कोफोर्ज की चार्ट है, ये पूरी तरह से डिस्ट्रीब्यूशन हो चुका है और ये जो पैटर्न नीचे से बना है 3250 से, ये महज एक रैली है जो बड़ा लॉन्ग टर्म डिक्लाइन यहां से शुरू हो गया था, उसका सिर्फ करेक्शन किया है कोफोर्ज ने और अगला पड़ाव हमें यहां तक लगता है, पर ट्रेड को ट्रिगर करने के पॉइंट्स हैं। तो उन कल तक अगर ये वापस नए हाई पे नहीं जाएगा तो ये बिल्कुल पक्का शॉर्ट है और 4900 के नीचे इसको हम और बेचेंगे। आ, कोटक हो गया। अब फाइनेंशियल्स में एक अच्छी खासी बढ़िया रैली है, बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व, जिन पे हमारी चार्ट रीडिंग के अनुसार अगले पांच साल में न्यू हाई नहीं आएगा, बट फिलहाल एक बार अगर दोनों में 20-20% की रैली है तो हम उस रैली को ऑलरेडी खेल रहे हैं और, और, और भी सौदे को हम आगे बढ़ाएंगे। और एनबीएफसीज में चोलामंडलम इन्वेस्टमेंट का जो ये फ्यूचर्स है, ये 1020 पे हमारे सब्सक्राइबर्स को हमने लॉन्ग कराया था और आज सवेरे हमने उनको रिकमेंडेशन किया कि ये डाउन ट्रेंड लाइन अगर 1100 के ऊपर चला जाता है पोजीशन को डबल करेंगे, हम 1400 तक इसको खेलेंगे। तो तीन चार एनबीएफसी आपकी हो गई। हिंदुस्तान लीवर और टाटा कंज्यूमर बहुत बढ़िया सौदे हैं, देखो आप इसकी भी चार्ट खोलते हैं। ये देखिए 2900 तक की चाल हिंदुस्तान लीवर में स्टार्ट हो चुकी है। ये जो नीचे यहां से लो बना था 2490 का, और अब एक हायर बॉटम करीब करीब ये बनाने को तैयार है। जिस दिन भी ये लास्ट चार दिन के हाइस की लाइन को तोड़ेगा हम इस ट्रेड को डबल करेंगे और 2900 तक खेलेंगे। और टाटा कंज्यूमर में अभी भी बहुत बड़ी चाल ऊपर की है, ये देखिए इसकी चार्ट आपके सामने आ गई। ये टाटा कंज्यूमर की चार्ट कैश की खुल गई है, मैं फ्यूचर्स पे आप एडजस्ट कर लेना। ये जब ये ट्रेंड लाइन को तोड़ देगा, कैश में 848 से फ्यूचर्स में 850 करीब होगा, तो मुझे इसका भाव 1100 तक जाते लगता है। तो दो बढ़िया एफएमसीजी के स्टॉक, चार आपकी एनबीएफसी, एक kotak mahindra bank हो गया, और इंफोसिस को हम किसी भी दिन शॉर्ट करने के इंतजार में, कोफोर्ज को शॉर्ट करेंगे, टीसीएस को शॉर्ट करेंगे, तो हो गए 11-12 ट्रेड्स एफएनओ में भी।
ओके, अब ग्यारह बारह हो गए सुशील जी, यहाँ पे दो और ले लूँ आपसे। रियल एस्टेट स्पेस में डीएलएफ और ओबरा रियल्टी, गोदरेज प्रॉपर्टीज, इन पर आपका व्यू क्या है?
तीन चार ले लीजिए। बिल्कुल वही व्यू है जो पहले से भी आपको दिया था कि गोदरेज प्रॉपर्टीज को छोड़ के ये डीएलएफ और ओबरॉय रियल्टी को हम शॉर्ट करके पैसा कमाने की बार-बार कोशिश करेंगे। एक राउंड शॉर्ट का यहां से बना, अब ये देखिए डीएलएफ में छोटी सी रैली आ गई। हम जिन Stocks में हमें बड़ी चाल नीचे की लगती है उसकी रैली में हम पार्टिसिपेट नहीं करेंगे, हम टकटकी लगा के बैठे रहेंगे। अगर ये लाल लकीर टूटेगी तो हम शॉर्ट करेंगे, नहीं टूटेगी ये ऊपर चली भी जाएगी तो मैंने तो कभी भी किसी ट्विटर पे या संसार में किसी को भी नहीं बोला कि भगवान विष्णु की कोई मेरे पे विशेष कृपा है और हर एक स्टॉक पे हर एक चाल को मैं पकड़ सकूंगा। ये हमारा निर्णय, हमको इनकी रैली में पार्टिसिपेट नहीं करना है। लाल लकीर टूट जाएगी, डाउन ट्रेंड आएगा तो हम बेचेंगे। और ओबरॉय रियल्टी की तो चार्ट बड़ी संगीन सी और गंभीर सी परिस्थिति में देखिए, ये आप देखो ओबरॉय रियल्टी की चार्ट जो है ये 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 जैसी इस लाल लकीर को तोड़ेगी, मुझे कोई भी आ, शर्म संकोच नहीं रहेगी कि मैं 700 तक की मंदी के लिए इसको शॉर्ट करूं। तो 1100 का स्टॉक 700 हो जाए तो बहुत मोटा पैसा है। इंडिविजुअल रियल एस्टेट Stocks की स्टोरी बिल्कुल अलग है। और गोदरेज प्रॉपर्टीज देखिए वैसे फ्यूचर्स में है, पर इसको फ्यूचर्स में खड़ा रख पाना सौदा बहुत कठिन होता है। और, और अब जब इसकी ये एक चाल ऊपर की पूरी हो गई, 1 2 3 4 5 वेव, अब हमें गोदरेज प्रॉपर्टीज भी यहां से लगता है, हाँ गोदरेज प्रॉपर्टीज भी 1600 का 800 हो जाएगा। ये डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो चुकी है और इसको हम एक राउंड डाउन मूव का खा चुके। अब ये वापस माइनर अप ट्रेंड लाइन लाल लकीर टूटेगी तो हम शॉर्ट करेंगे, नहीं टूटेगी तो छोड़ देंगे। तो ये तीनों बड़े वाले रियल एस्टेट Stocks जो फ्यूचर्स में और शॉर्ट के लिए, पर आप सनटेक रियल्टी या आपका इंडिया बुल्स रियल एस्टेट, छोटे वाले Stocks हम डिलीवरी उठा के बैठेंगे, सामने हेज करने के लिए बड़े Stocks को बेचेंगे।
ओके, ठीक है। अच्छा, कोई बैंक्स में कोई स्टॉक आपके रिकमेंडेशन पर या रेडार पर हो इस समय सुशील?
मैंने तो सारे बैंक्स की आपको गिनती करवा दी कि कोटक महिंद्रा सबसे सेफ है, बाकी, बाकी जितनी भी बैंक निफ्टी के Stocks है वो बिल्कुल लपेट में ले लेंगे हमें।
हम्म।
एचडीएफसी में चार साढ़े चार परसेंट तक की एक रिबाउंड अब आ सकती है, बहुत ओवरसोल्ड हो गया। और शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए अगर हमने करूर वैश्या बैंक के कैश का स्टॉक है जिसमें 25% की रिबाउंड हम खेल सकते हैं। और जो पीएसयू के जो छोटे वाले बैंक है देखिए, वो आईओबी, यूओबी, सेंट्रल बैंक, जिनको हम लंबे समय से दबोच के बैठे हुए हैं। देखिए बहुत अच्छी गॉसिप है बाजार में और हो जाए तो अच्छा है, सारे देश के लिए अच्छा है कि इंडियन बॉन्ड्स अगर अब ग्लोबल बॉन्ड इंडिसेस में इंक्लूड हो जाएंगे तो 20 से 30 बिलियन का ओवरनाइट सडन फ्लो किसी भी दिन इंडियन बॉन्ड्स में बनेगा। तो ये जो पीएसयू बैंक्स जिनके पास लोन बुक को ग्रो करने की मार्केटिंग स्किल्स नहीं थी, ये बहुत बड़े टेन बैगर बने जब 10 साल तक लगातार इंटरेस्ट रेट्स बढ़े कि लोगों ने जा जाके लोन ढूंढे, ये जाके लोन बांट नहीं पाते, इनके पास जाके लेना पड़ता है। और हमारी थीसिस पिछले डेढ़ साल से ये सारे अनग्लैमरस पीएसयू बैंक Stocks में जो वैल्यू गैप है, वैल्यूएशन गैप है between private and public sector banks, ये नैरो डाउन होते जाएगा। तो लगातार देखिए बढ़ते जा रहे हैं। और अब इनमें अगर आपने सामने 20-30 बिलियन ये अगर बॉन्ड्स में भी अगर इंडिया में फ्लो आता है और ग्लोबल इंडिसेस में हम इंक्लूड हो जाते हैं, तो ये सारे के सारे जो छोटे वाले पीएसयू बैंक्स है ये एसएलआर बुक पे ओवर इन्वेस्टेड, इनको पता ही नहीं इतने पैसे कहाँ लगाए।
लोन देना नहीं जानते। तो इनको परिस्थितियों के कारण लाभ हो जाएगा। प्राइवेट सेक्टर बैंक्स परिस्थितियों को उत्पन्न करते थे लाभ के लिए, और यहाँ परिस्थितियां पीएसयू बैंक्स के फेवर में है। तो मैं सेंट्रल बैंक, आईओबी, यूओबी इनको बेचूंगा ही नहीं। अभी भी मेरे को डबल ट्रिपल होते दिखते हैं यहाँ से।
सुशील जी, बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये सारे स्टॉक्स जो आज आपने करीब 15 से 20 स्टॉक्स के लिस्ट हमको दी उस पर बात करने के लिए। Thank you so much. चलिए फिर अब इस शो को यहीं समाप्त करते।